दोस्तों, आज की अपने इस वीडियो के माध्यम से काफी हद तक आपके डाउट्स क्लियर करने की कोशिश करूँगा रिमांड के बारे में, या हम बात करें chargesheet के बारे में, क्योंकि chargesheet जो बनती है जब इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट होती है, इससे पहले ही रिमांड का रोल भी आता है, एफआईआर भी बनती है, इन्वेस्टिगेशन पूरी होती है, इंसान को jail भेजते हैं या फिर पुलिस की कस्टडी भेज देते हैं। आज हम बात करेंगे chargesheet के बारे में, कैसे chargesheet को प्रिपेयर किया जाता है, साथ में ही chargesheet में क्या-क्या बातें डाली जाती हैं पुलिस के द्वारा, इन्वेस्टिगेशन किस तरह से होती है, अगर कितने दिनों के भीतर अगर chargesheet फाइल नहीं होती है तो क्या आपको डिफॉल्ट बेल पर छोड़ दिया जाएगा। जैसे पहले भी मैंने वीडियोस बनाई है, तो chargesheet के बारे में मैक्सिमम डाउट्स को क्लियर करूँगा अपने इस वीडियो के माध्यम से। ज्यादा कुछ जानने के लिए chargesheet के बारे में दोस्तों बने रहिए हमारे इस वीडियो के साथ। दोस्तों, होता क्या है कि जब भी किसी भी इंसान की अरेस्टिंग होती है, किसी भी व्यक्ति को अरेस्ट कर लिया गया या फिर अरेस्ट ना भी किया गया हो, 41 ए का नोटिस देकर छोड़ दिया गया हो, या फिर किसी भी केस की तफ्तीश अभी बाकी है या तफ्तीश पूरी हो गई है, ऐसे मामलों में एक नाम सामने आता है जिसको बोलते हैं chargesheet. Chargesheet बोलें या कई लोग इसको इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट भी बोलते हैं, डायरी भी बोलते हैं, अलग-अलग तरह से अलग-अलग जगहों पर इसका नाम बोला जाता है। बट chargesheet के अंदर होता क्या है? chargesheet के अंदर होता है वो पूरा लेखा जोखा, जितना भी कुछ उस केस से रिलेटेड है। एफआईआर क्या है? फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, जिसके अंदर किसी के साथ कोई घटना हुई या कोई क्राइम हुआ, कोई भी घटना कहीं घटित हुई, तो उसके बारे में एक शॉर्ट में इंफॉर्मेशन लिखी होती है, क्या-क्या हुआ, कैसे कैसे हुआ, पर डिटेल में नहीं लिखा होता, कैसे वेपन्स का यूज किया गया, वेपन से कैसे मारा गया, या चीटिंग किस तरह की गई, या फिर पॉक्सो की बात करें, एनडीपीएस की बात करें, वो सब चीजें डिटेल में नहीं होती है एफआईआर में। जब भी किसी व्यक्ति को पुलिस अरेस्ट करती है तो अरेस्ट करने के बाद 24 घंटे के भीतर उस व्यक्ति को जाकर मजिस्ट्रेट साहब के सामने पेश कर देती है। मजिस्ट्रेट साहब के सामने ही पेश क्यों करते हैं, जबकि जो ट्रायल होता है कई बार सेशन ट्रायल होता है। दोस्तों, मजिस्ट्रेट साहब एक थाने वाइज, मतलब पुलिस स्टेशन वाइज मजिस्ट्रेट साहब को नियुक्त किया जाता है कोर्ट के अंदर। आप कोई भी नए वकील साहब है, कोई भी लॉ स्टूडेंट है, कोई भी कानूनी जानकारी लेना चाहता है या आपका सगा संबंधी जानकार अगर jail में है, यह वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है आपके। आप इस वीडियो को पूरा देखें, समझें, वैल्यूज मिले तो सब्सक्राइब भी करें और लाइक भी करें और शेयर भी करें, इस वीडियो को पहुंचाएँ अपने दोस्तों तक। दोस्तों, होता क्या है कि chargesheet में जब एक पुलिस chargesheet तैयार करती है और जब कोर्ट में लगाती है, तो जैसे ही कोर्ट में लगाती है, कई बार वकील साहब इसमें ऑब्जेक्शन करते हैं कि 207 की कंप्लायंस करना बोलते हैं इसको, 207 की कंप्लायंस हुए कि नहीं। 207 का मतलब है कि जिसमें chargesheet को देना एक प्रोसेस लिखा है सीआरपीसी में, ये 207 एक सेक्शन है। इसमें कंप्लीट कॉपी ऑफ chargesheet, मतलब पूरी इन्वेस्टिगेशन की रिपोर्ट। अगर 10 साल तक की कैद के मामले हैं, मतलब किसी भी ऐसे ऑफेंस में जिसमें आपको अरेस्ट किया गया या jail भेजा गया, उसमें 10 साल तक के अगर ऑफेंस है तो यहां पर 60 दिन में chargesheet लगाना अनिवार्य है। और अगर 10 साल से ज्यादा के ऑफेंसेस हैं, 10 साल ज्यादा तक की उसमें सजा का प्रावधान है, तो ऐसे मामलों में 90 डेज में chargesheet को लगाया जाता है। अब दोस्तों, होता क्या है कि मान लीजिए कि 60 दिन बीत गए और मामला आपका सिर्फ चीटिंग का था, अभी तक उसमें chargesheet नहीं लगाई गई, तो आपको एक सौ सड़सठ दो 167 का क्लॉज टू ये प्रावधान देता है, जिसमें आप जाकर एक डिफॉल्ट बेल मूव कर सकते हो। डिफॉल्ट बेल पर पूरी डिटेल्ड वीडियो मैंने बनाई है, हालाँकि इसके एंड में वीडियो लगा दूँगा, उस वीडियो को आप देख भी लेना या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी शेयर कर देंगे। तो आप डिफॉल्ट बेल लगा सकते हो। डिफॉल्ट बेल अपने आप नहीं मिलती है, मैं आपको बता दूँ, डिफॉल्ट बेल को फाइल करना पड़ता है, डिफॉल्ट बेल को लगाना पड़ता है। अगर आपका समय बीत भी गया, 90 डेज का टाइम बीत गया, chargesheet court में नहीं आई, 60 डेज का टाइम बीत गया, अभी तक chargesheet court में नहीं आई, तो ऐसे में डिफॉल्ट बेल आप लगा सकते हो। chargesheet क्या है? chargesheet एक ब्यौरा है पूरा उस क्राइम का, क्राइम के बारे में सब कुछ लिखत में होता है। अब कोई इंसान बोले कि सर मैं सेशंस court में बेल लगा रहा हूं अपनी anticipatory bail, तो court को कैसे पता चलेगा? Court क्या करता है कि उस आईओ से, उस पुलिस स्टेशन में जो आईओ है जिसके पास वो केस है, उससे डिटेल मंगाई जाती है। इसीलिए जब आप बेल लगाते हो एक टाइम मिलता है उसके अंदर, डिटेल आने के बाद में अगर आप कोई भी वकील साहब इस वीडियो को देख रहे हैं तो जैसे ही आप बेल पर आर्ग्यूमेंट करते हैं उससे पहले आपको वहां पर एक रिपोर्ट मिलती है पुलिस की, जो देना अनिवार्य है आपको, आपको मिलनी चाहिए। आप मांगोगे आपको मिलेगी, आप मांगोगे ही नहीं तो आपको नहीं मिलेगी। आप पूरे आधे अधूरे फैक्ट्स पर बहस करना शुरू कर दोगे, बेल आपकी डिसमिस हो जाएगी। ये सेम प्रोसेस है, चाहे आप सेशंस court जाओ, चाहे आप high court जाओ, चाहे आप supreme court जाओ। Supreme court भी अगर आप गए हैं तो प्रोसेस की रिपोर्ट मंगाई जाती है, नोटिस इशू करना बोलते हैं उसे, नोटिस इशू किया जाता है। उसके बाद जैसे कि आप एसएलपी लगाते हो, स्पेशल लीव पिटीशन, वो शुरुआती में एक एप्लीकेशन मूव की जाती है, वहां पर फिर आप interim bail आपको मिल सकती है या पीरियड दे देते हैं, उसके बाद पूरी एक आर्ग्यूमेंट होती है। High court में भी आपने देखा होगा दो महीने तीन महीने का वक्त मिलता है, तो वहां पर पुलिस से रिपोर्ट मंगाई जाती है। दोस्तों उस रिपोर्ट में सब कुछ लिखा होता है, क्योंकि अभी chargesheet हो सकता है ना लगी हो, chargesheet से पहले आपने बेल मूव कर दी हो तो वो पूरी जानकारी लेने के लिए वहां पर एक नोटिस इशू किया जाता है, जिसमें आईओ अपनी पूरी रिपोर्ट को court में लेकर आता है। दोस्तों बहुत तरह के मामले बहुत तरह के लोगों के साथ में होते हैं, बहुत सारे सीरियस मामले भी होते हैं, बहुत सारे कम सीरियस होते हैं, बट एक विडंबना है, एक ऐसी एक चीज है जो कि बड़ी सीरियस है, जो मैं डिस्कस करना चाहता हूं आपसे। मैंने कई बार देखा कि लोग सुसाइड कर लेते हैं या लोग किसी भी तरह से अपनी जान देने की कोशिश करते हैं। आप पर कोई भी कितना ही सीरियस एलिगेशन लग जाए, आप समाज की चिंता क्यों करते हो? समाज आपसे पूछने नहीं आएगा। आप jail में थे, आपकी बेल तक कराने समाज नहीं आएगा। समाज की परवाह नहीं करनी चाहिए और ना ही आपको यह देखना चाहिए कि मेरे ऊपर यह एलिगेशन लग गया, मेरी फैमिली क्या सोचेगी या फिर jail वापस जाना पड़ेगा। दो ही रीजंस होते हैं ऐसे स्टेप जब लोग लेते हैं। पहला, पुलिस के रिमांड से बचने के लिए, और दूसरा, समाज की चिंता करते हैं, समाज की खामखा टेंशन लेते हैं। नहीं करना चाहिए। मेरी हाथ जोड़कर आप सबसे अपील है, मैंने खुद अपने चार पांच केसेस में अब तक का जो मेरा एक्सपीरियंस है, लोगों की हमने बेल कराई सेशन court से भी, high court से भी, supreme court से भी। Supreme court कई बार हम लोग लोगों की anticipatory bail मूव करते हैं, वहां पे आर्ग्यूमेंट करते हैं, बट मैंने कई बार ऐसा देखा है, चार पांच केस में मैंने ऐसा देखा है कि बेल तो हो गई, वो घर पर भी आ गए, बट वो समाज को फेस नहीं कर पाते हैं, ऐसे में वो सुसाइड जैसे स्टेप ले लेते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना चाहिए।
लोगों की समाज की चिंता नहीं करनी चाहिए, ऐसा कोई एलिगेशन नहीं है। एक वक्त है, ये भी कट जाएगा। कितना भी बुरा वक्त हो, वो वक्त बीत जाता है, घबराना नहीं चाहिए, परेशान नहीं होना चाहिए। और देखो, मैं ये भी बोलता हूं कि आपके जो भी कोई वकील साहब है, उन्हें भी आपको दिलासा देना चाहिए। जिस तरह से आपकी तबीयत खराब हो जाए, आप डॉक्टर के पास जाते हो ना, भरोसा करते हो उस पर, ऐसे बड़े वकील पर भरोसा रखो, वो आपको कुछ नहीं होने देगा, बचा लेगा। बस वकील साहब भी थोड़े सेंसिबल हो। और दोस्तों, जब भी किसी पर भी कोई केस दर्ज होता है, दो तरह की समस्या आपके साथ जरूर होगी। पहला, मेंटली आप परेशान हो जाओगे, मेंटली आप परेशान रहने शुरू हो जाओगे, बार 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 उसी चीज के बारे में सोचोगे। आप कहीं भी हो, खेल रहे हो, खा रहे हो, पी रहे हो, बैठे हो, कहीं जा रहे हो, बार बार आपके दिमाग में बात आती है। यह होता है। अपने आप को बिजी रखें, उससे भी आप बच जाओगे। फाइनेंशियल लॉस होता है कि केस लड़ने में खर्चे होते हैं। पर मैं आपको यह जरूर बोलूंगा, घबराना नहीं चाहिए, परेशान नहीं होना चाहिए। आपको अपने से ज्यादा अपने परिवार की चिंता करना चाहिए, क्योंकि बड़ा सीरियस मुद्दा है। इस पर भी मैंने सोचा कि मुझे आपको बोलना चाहिए। Chargesheet सिर्फ एक लेखा जोखा है जो पूरा कोर्ट में सबमिट किया जाता है। Chargesheet आने के बाद में यहां से ही प्रक्रिया चलती है आपके ट्रायल की। पर मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप anticipatory bail मूव करते हो और केस पूरी तरह से झूठा है, तो आपको यहां क्वेश्चन लगा देनी चाहिए। क्वेश्चन लगाइए, Chargesheet पूरी डिटेल्ड होती है, उसमें तो आपकी एमएलसी भी होती है, मतलब कि एफएसएल रिपोर्ट भी हो सकती है, चोट चाट लगी किसी को एमएलसी होगी, मतलब मेडिकल होगा। कोई चीजें जो एफएसएल पर भेजनी अनिवार्य है, एफएसएल पर चीज भेजी जाती है। कई बार तो पुलिस ऐसी टैक्टिक को यूज करती है कि जल्दी से चार्जेस फ्रेम ना हो और इंसान jail में ही रहे। एफएसएल रिपोर्ट बहुत लंबे टाइम में आती है, तो उन्हें भी देखना पड़ता है। एफआईआर भी होगी chargesheet में, एक सौ इकसठ के जो बयान होते हैं सारे, तहरीर वगैरह जो होती है वो भी सब होगा। एक सौ चौसठ के बयान भी होंगे, अगर रेप का मामला है, पॉक्सो का मामला है जिसमें किसी के बयान लिए गए हैं चौसठ के, वो भी होंगे। पूरी डिटेल्ड इंफॉर्मेशन उसमें मेंशन की जाती है, मतलब पूरा जितना भी पुलिस ने शुरू से लेकर एंड तक तफ्तीश की सब होता है। कोई पेपर अगर कम है आपकी chargesheet में, जब आपको chargesheet कोर्ट से मिलती है, कोर्ट को वहीं बोल दो तो आपको पेपर्स वो आपको मिल जाएंगे, परेशान होने की जरूरत नहीं है, या फिर नेक्स्ट डेट लग जाएगी। पर अगर कोई इंसान jail में है तो पेपर्स के चक्कर में डेट नहीं लगवानी चाहिए, केस को आगे बढ़ाना चाहिए, बेल आपके और ज्यादा होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। दोस्तों, इस पर और डिटेल में हम बहुत कुछ बोल सकते हैं, पर मैं चाहता हूं कि वीडियो ज्यादा लंबा ना बने। नेक्स्ट किसी वीडियो में chargesheet पर और डिटेल में चर्चा करेंगे। अच्छा लगा हो आज का वीडियो, हमारी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों, परिजन, परिवार तक शेयर करें ताकि वो भी अपने आप को कानूनी जानकार बना सके। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में लगा bell icon जरूर दबा दें ताकि इसी तरह की जो लीगल अवेयरनेस की वीडियोस है वो आप तक पहुंच सके सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद हमारी इस वीडियो के साथ बने रहने के लिए।